में दूस्तो के आप भी बनाजाते है नाचरल ग्ऩांप्ड होना बहुत ज़्याद जरूरी है इसलिए कई बार हम में क्टमिंट्र कब्ला है लेकिन उसकी जगे अगर आप नैच्रल हाइलाइटर करना चाहते हैं या फिर बनाना चाहते हैं अपना खुद का नैच्रल हाइलाइटर जिस से आप अपने इसके और सकती है मतलब बहुत ज्यादा चमकदा ग्लॉसी बना सकती है तो मेरी इस वीडियो को एंड दग जरूर देखिए आज मैं स्मूथ और सॉफ्ट बन जाएगी उधेरी ना करते हैं यह चली वीडियो को शुरू करते हैं इस नैच्रल हैलेट को बनाने के लिए हमें जस चीज के सबसे पहले जरूरत होगी वह है ऐलोवेरा जेल यहां पर मैं एक लीफ ऐलोवेरा की इस्तिमाल करूंगी ऐलोवेरा के चसाय Neh बनाता है साथी पनन सोब ही जाहिए लादेता है यहां पर मैंने दो से तीन चमच जल का इस्तिमाल कर सकती है ले जेल कर रात में सिस्टीमाल करने के सीज से यह आपके जारे माइश्य लाता है अभु मैं रज सारस में संद्विक एसे उपन फॉर्स को खतम करता है नियुट GY और इसमें एड़ कर दूंगी इसको डाल कर आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना होगा इसके इस्तिमाल से आपकी स्किन शायनी भी बनती है और साथी कलर आपका फेयर होता है अब हमें जिसी इसकी नेक्स्ट जरूरत होगी वो है शुगर यानी चीनी दोस्तों चीनी हमार स्कुन को शुइ है रोत साहित नाती है साथी साथ हमारी रोत पेंपको निकालता है साथी साथी यापकी सक्षार है हम हमारे बालों मैं के लिए पधिन के लिए प्रॉंध प्रहित रखोरा ही करें बाता है साथ आपकी कीश्व के टाइट और स्मूध बनाता है हमें एक चममचे कर इस्तिमाल करना हो इसको एड़ करने के तो दोस्तों बस इन कुछ चीजों को मिलाकर हमने यहां पर बना लिए नाच्रल हाइलाइटर जो आपकी सकीन को हाइलाइट करेंगा साती नाच्रली ग्लॉइंग बनाएगा तो दोस्तों कैसे लगे आपको मेरी आज की वीडियो अगर वीडियो परसंद आए तो लाइक और दोस्तों वीडियो में बताएगी इस रेमिटी को अगर आपने हफ्ते में तीन से चार बार यूज कर लिया तो यकीन वानिया आपकी स्किन नैच्रली ग्लो करने लगेगी साथ यपकी स्किन का कलर फेर होगा ग्लॉसी बनेगी ग्लोइंग बनेगी और आपको कभी भी हाइ जरूरत नहीं पढ़ने वाली है अगर आपने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे साथी बल आइकन को भी जरूर प्रस कर दीजिए जिससे आप मेरी ऐसे ही और भी अमीजिंग वीडियो देख सकते हैं तो मिलते हूं आपसे ऐसे